Hello friends, somya's kitchen में आपका स्वागत है।
आज बना रहे bedmi puri और आलू की सब्ज़ी। तो बेड़मी के संग आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने ये दो हरी मिर्च ली है, चॉपर में डाल दी है और ये टमाटर लिया है, टमाटर को भी चॉपर में डाल देंगे, क्रश कर लेंगे। आप चाहे तो एकदम महीन पेस्ट भी बना सकते हैं मिक्सी के जार में डाल करके इस तरीके से चॉपर में चॉप हो गई है अच्छी तरीके से। अब बेसन को भूनना है, क्योंकि वैसे मैं बेसन को रखती हूँ भून करके, लेकिन इस समय मेरे पास ख़त्म हो गया तो मैं इसी समय बेसन को भून रही हूँ टू टी स्पून के करीब।
अब कढ़ाई में डालेंगे वन टेबल स्पून के करीब घी।
कढ़ाई में डालिए काली मिर्च और लौंग। तो दो लौंग है और चार पांच काली मिर्च है, हल्के से कूट लिया था। जीरा डाल दिया है हाफ टी स्पून के करीब, हींग डाली है चुटकी भर और अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है बेड़मी के साथ में। और जो टमाटर क्रश किया है अब उसको डाल देंगे। जब जीरा अच्छी तरीके से भुन जाएगा, गैस को मीडियम टू स्लो हीट पर कर देंगे। टमाटर को अच्छी तरीके से भुन जाने देंगे। जब टमाटर अच्छी तरीके से भुनने लगेगा तभी डाल देंगे इसमें हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। ऑयल में ही लाल मिर्च और हल्दी पाउडर डालने से कलर बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाला है मैंने वन टीस्पून के करीब। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अब इसमें भुना हुआ जो बेसन था उसको डाल देंगे। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। घी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने वन टेबल स्पून के करीब घी डाला था। अब ये दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, मीडियम से थोड़े से बड़े साइज़ के आलू हैं। आलूओं को इस तरीके से हाथ से फोड़ करके डालेंगे और ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। पूड़ी के साथ भी अच्छी लगती है, जो आलू की कचौड़ी बनाते हैं ना उसके साथ भी बहुत अच्छी लगती है। अच्छी तरीके से आलूओं को मिक्स करने के बाद अब इसमें पानी डाल देंगे। तो मैं जो चॉपर में टमाटर चिपका रह गया था ना, तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके वही पानी मैंने कढ़ाई में डाल दिया। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा पानी और डालेंगे, नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार और इसको ना सब्जी को थोड़ी देर खदकने देते हैं, जिससे कि टेस्ट सब्जी का बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अगर हल्की हाल जैसे कि होता है ना कि दो तीन मिनट खदकाया उतार लिया तो वो सब्जी का टेस्ट इतना अच्छा नहीं आ पाता है। इसलिए मैंने थोड़ा पानी ज़्यादा डाला है, जिससे कि सब्जी ज़्यादा देर खदकेगी तो वो गाढ़ी होती जाती है सब्जी।
आठ से दस मिनट तक जब सब्ज़ी खदक जाएगी अच्छी तरीके से तब।
आलू की सब्जी में डालेंगे अमचूर पाउडर, वन टीस्पून अमचूर पाउडर डाला है, हाफ टी स्पून गरम मसाला डाला है, वन टीस्पून कसूरी मेथी डाली है। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। बहुत ही यमी टेस्ट आता है इसकी वजह से। और इस तरीके से थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालने के बाद दो से तीन मिनट और खदकाएंगे। सब्जी बन करके तैयार हो गई है। देखिए कितनी यमी सब्जी बनी है। और जब थोड़ी देर रखी रहती है ना तो और एकदम गाढ़ी सी हो जाती है। सब्जी बन करके तैयार है। अब बेड़मी को बनाते हैं। दाल की बेड़मी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो मैंने दाल को भिगो दिया था। ये मूंग की दाल है, दो से तीन घंटे के पहले भिगो दिया था, जिससे कि दाल अच्छी तरीके से फूल जाए। वन थर्ड कप के करीब दाल को भिगोया था। जितनी आपको बनानी हो उस हिसाब से आप दाल को भिगो लें। अच्छी तरीके से धोने के बाद फिर मिक्सी के जार में डाल दिया है। दो हरी मिर्च डाली है, आठ दस काली मिर्च डाली है और अच्छी तरीके से इसको हल्का सा दरदरा सा पीसेंगे। एकदम बिल्कुल महीन नहीं होगा, बिल्कुल महीन नहीं होना चाहिए। बहुत ही टेस्टी बनती है, आप एक बार ज़रूर बना करके देखें। दाल को परात में कर लेंगे इस तरीके से। अब इसमें आधा कप मैदा डाली है आधा कप सूजी डाल रही है। इस तरीके से छानते जाएँगे और दो कप के करीब आटा डाला है, गेहूँ का आटा होता है वो। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, आटे को भी, मैदा को भी, सूजी को भी। अगर आप मैदा नहीं डालना चाहते तो मैदा ना डालें, अगर आप मैदा की ही बनाना चाहते तो मैदा की ही बना सकते हैं। इस तरीके से सभी चीज़ों को छान लिया है। थोड़ा सा जीरा डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे, नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार, हींग डालेंगे चुटकी भर,
थोड़ी सी अजवाइन भी डाली है वन फोर टी स्पून के करीब।
धनिया पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा घी डालेंगे करीब टू टीस्पून। और सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे पहले, फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके गूँथेंगे। तो बहुत ही टेस्टी बेड़वी बनती है। बेड़वी के प्रीमिक्स की वीडियो भी मैंने डाली हुई है, वो भी पहले से बना करके रख सकते हैं। जब भी आपको बेड़वी बनानी हो फटाफट आधे घंटे पहले आप आटे को पूरा मार लें और उसके बाद बेड़वी बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है। जो दाल मिक्सी में लगी रह गई थी उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इस तरीके से आटे को गूँथ लिया है। आप देख सकते हैं कुछ भी वेस्ट नहीं हो। कोई भी तीज त्यौहार होते हैं ना तो उस पर ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं, या आप कभी भी जब भी मन करे आप इसको बना सकते हैं, बेड़मी को बना सकते हैं। और इस तरीके से अच्छी तरीके से मलते हुए मैदा को, आटे को मल लेना है। ये देखिए बहुत कड़क नहीं मारना है, ना ही बहुत सॉफ्ट मारना है, मीडियम थिक आटे को मारना है। और इस तरीके से आटे को करीब आधे घंटे के लिए ढक करके रख देंगे। जब आधा घंटा हो जाएगा उसके बाद थोड़ा सा घी लगाएँगे और फिर से आटे को मलेंगे। आप देख सकते हैं थोड़ा सा कड़क हो गया है आटा, क्योंकि सूजी अच्छी तरीके से फूल गई है। अब इसकी जितनी बड़ी बड़ी आपको बेड़वी बनानी हो उतनी बड़ी बड़ी आप लोई तोड़ने। वैसे छोटी छोटी सी बेड़वी अच्छी लगती हैं, जैसे कि एकदम गरम गरम सिकती जाती हैं और फटाफट सब खाते जाते हैं ना, तो बहुत ही अच्छी लगती हैं गरम गरम बेड़वी। इस तरीके से लोई बना ली है, आप देख सकते हैं। तो लोई भी अपने हिसाब से जैसे बड़ी छोटी बना सकते हैं। अब थोड़ा सा घी लगा करके या ऑयल लगा करके बेड़वी को बेलेंगे। आप देख सकते हैं, ये देख बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं बेलनी है और बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं बेलनी है। अगर बहुत ज़्यादा पतली बेलेंगे ना तो बेड़वी अच्छी तरीके से फूलेगी नहीं, और अगर बहुत ज़्यादा मोटी बेलेंगे तो बेड़वी अच्छे से सिकेगी नहीं, बेड़वी अंदर से कच्ची रह जाएगी, अच्छी तरीके से सिकेगी नहीं। तो ना ही ज़्यादा मोटी बेलनी है ना ही ज़्यादा पतली बेलनी है बेड़वी को। तो आप एक बेड़वी जब बेलेंगे ना उसके बाद आपको आइडिया हो जाएगा बेड़वी को बेलना है कितना पतला। और इस तरीके से हल्का सा ऑयल बेड़वी के ऊपर डालते हुए करेंगे ना तो बेड़वी एकदम बहुत ही अच्छी तरीके से फूल जाएगी। देखिए कितनी अच्छी तरीके से फूल गई है। और ये देखिए मैंने दूसरी पूड़ी भी डाल दी है। इस तरीके से हल्का से कलछी लगाते हुए इसको सेक लेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही बेड़वी को सेकना है। बहुत ज़्यादा स्लो हीट पर भी ना सेकें और बहुत ज़्यादा तेज़ पर भी ना सेकें।
जिससे कि बेड़मी अच्छी तरीके से अंदर तक से सिक जाएगी। ये देखिए कितनी प्यारी, कितनी अच्छी लग रही है ना देखने में, एकदम गोल्डन ब्राउन सी सिक गई है। और ये देखिए सभी बेड़मी एकदम अच्छी तरीके से फूलती जा रही हैं, ऐसा नहीं कि पिचक गई हैं, क्योंकि थिकनेस उसकी एकदम ठीक होनी चाहिए। अगर ज़्यादा होगी तो वो फूलेंगी, लेकिन है ना अंदर से कच्ची रह जाएंगी, और अगर बहुत पतली होगी तो वो फूलेगी नहीं और कड़क हो जाएगी पूड़ी। तो हमारी आलू की सब्ज़ी भी तैयार है और बेड़मी भी तैयार है। तो चलिए सर्व करेंगे आलू की सब्ज़ी और बेड़मी को। आप देख सकते हैं कितनी यमी सब्ज़ी बनी है और ये एकदम गरम-गरम सब्ज़ी है। पाँच मिनट के बाद एकदम थिक हो जाएगी और फूली फूली बेड़मी तैयार है। साथ में मैंने बनाई है खीर और रायता भी बनाया था और साथ में मैंने अचार सर्व किया है। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें, आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें वीडियो को अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। Stay happy and keep cooking. Thank you. और ऐसी ही नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए Somya's Kitchen. Bye bye. फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के संग।